हाँ सो welcome back guys, मेरा नाम लान है और आज के इस मेक नॉलेज Free कैंपेन में हम ऑडियंस का एक सवाल देखेंगे। आप में से बहुत लोग phonepe ऐप को इस्तेमाल करते हैं और जो नया ऐप है उसमें आप हमें ये लिख भेजे हैं कि आपको माई मनी दिखाई नहीं दे रहा होम पेज में। आपको होम पेज में केवल इन्वेस्टमेंट्स दिखाई दे रहा है और इसलिए आप bank account को जोड़ नहीं पा रहे। हमने phonepe में एक पूरा नया सीरीज़ बनाया है, लेकिन इस पर्टिकुलर इश्यू पे क्योंकि काफ़ी लोगों का सवाल है कि हम बैंक जोड़ ही नहीं पा रहे तो हम यूपीआई पिन कैसे सेट करें और बहुत सारी चीज़ें, तो आइए आज इस चीज़ को देखते हैं। ये बेसिकली हुआ है नए ऐप में कि चीज़ों को थोड़ा सा यहाँ हुआ कर दिया है। अब माई मनी यहाँ आता ही नहीं, आपको आपके प्रोफाइल आइकॉन पे टैप करना है और यहाँ से आप bank account जोड़ सकते हैं। और जो भी नंबर से आपने phonepe पे अकाउंट क्रिएट कर रखा है उस नंबर से अगर आपके bank अकाउंट्स रजिस्टर्ड हैं और अगर उन अकाउंट्स में यूपीआई का फैसिलिटी है तो आप उन अकाउंट्स को बिल्कुल पहले के जैसे फिर से ऐड कर सकते हैं। अब जैसे कि मेरे पास कुछ आईसीआईसीआई के अकाउंट्स हैं, अब मैं चाहूँ तो उनको ऐड कर सकता हूँ और ये ऐड हो गया। तो क्योंकि इसमें पहले से मैंने यूपीआई पिन क्रिएट कर रखा था, इसलिए दोबारा जब हम ऐड करते हैं तो हमें फिर से यूपीआई पिन क्रिएट नहीं करना होता। मैंने सिर्फ आज के इस ट्यूटोरियल से और इस माध्यम से आपको ये समझाया कि किस प्रकार आप bank अकाउंट्स ऐड कर सकते हैं। आपको दोबारा इन्वेस्टमेंट्स में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, इन्वेस्टमेंट से आप कुछ नहीं कर सकते। आपको जाना है तो आपके प्रोफाइल आइकॉन के तरफ, यानी यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ से आपको ऐड bank account, तो यहाँ पे व्यू ऑल पेमेंट मेथड्स में जा सकते हैं। और दोबारा अगर आपको कोई नया bank account ऐड करना है तो इस तरीके से आप bank account ऐड कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आज के इस ट्यूटोरियल से आप ये सीख पाएँ कि phonepe के नए ऐप में आप किस प्रकार bank अकाउंट्स ऐड कर सकते हैं। बड़ा ही आसान होता है, तो आप देख सकते हैं मैंने केवल चंद मिनटों में तीन अकाउंट ऐड कर दिया है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको इस ट्यूटोरियल से कुछ लाभ ज़रूर हुआ होगा। अगर हाँ तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को दबाए रखें नोटिफिकेशंस के लिए, और अधिक से अधिक लोगों तक सोशल मीडिया या सोशल नेटवर्क जैसे फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, लिंक्डइन, इनमें शेयर करें, जिससे कि बहुत लोग इन छोटे-छोटे चीज़ों को जान पाए। उम्मीद करते हैं कि हम दोबारा मिलेंगे कुछ ऐसे ही यूजफुल ट्यूटोरियल्स के साथ जो कि आपके ज़िंदगी को और आसान बना सके। Thank you.